इंडिया गेट पर आयोजित परियटन पर्व में हर परदेश से कुछ ना कुछ खास रहता है। इसी को लेकर R9 TV की समवादता भावना अरोडा ने उत्राखन टूरिजम की चुनाइन डारेक्टर पूरम चंद से खास बात चीद की। इस वक्ते उत्राखन से कुछ आपको इक बात चाहोगे की उत्राखन की संस्कृति और नजारा यहां पर किस तरीके से देखने के लिए मिल रहा है। महात्मा गांदी के जरीए यह किस तरीके से यहां पर जुड़ते वे नजर आ रहे हैं। और सबसे एहम बात यहां पर यह है कि अगर देखा जाये तो कही न कहीं यह संस्कृति यह दिखाने की कोशिच करती हैं। कि आखिर कैसे हम उत्राखन से जुड़े वे हैं। और सबसे एहम बात यह है कि जब हम गांदी के बात करते हैं तो तमाम ऐसे चीज़े हैं जो कि गांदी से पिछूड़ी नजर आते हैं। जब महात्मा गांदी जो है अपना दौरा करने के लिए उत्राखन की तरफ आये थे तो वे उत्राखन की किन-किन लक्षों से वो यहां जुड़े वेते हैं। अंदर की तरह हम चलते हैं और दिखाने की कोशिच करते हैं। और सीधा यहां की जो डारेक्टर हैं। उसे हम लोग बात करते हैं कि इस बार महात्मा गांदी की 150 वी जन्दी पर क्या खास है। तो सीधा मैं उन्हीं के बाद जाने वाली हूँ। पूनम जी के पास तो चलिए उनके बात चलते हैं। उनसे चानने की कोशिच करते हैं। पूनम जी देखा जाएं, तो महात्मा गांदी जी की 150 वी जन्दी है। ऐसे में यहांबर परियेटन के तोर पे उत्राखंट से आप क्या खास लेकर आएं। इस बार 105वी जन्दी के हुबलक्ष पे हम लोगों ने उत्राखंट में महात्मा गांदी जहां जहां पा गहते हैं। पात्मागादी स्वास दलाब के लिए उत्राखन आयते हैं तो उनके स्वास दलाब के लिए वो कौसानी में रहते हैं बहुत टाइम तक आना सकती योग उन्होंने लिखा था वहां पर उसके प्रस्तावना और उसको अंत किया था तो आप देखेंगे सब हमने डिस्प्ले कि सब्सक्राइब के लिए उत्राखन की संस्कृति है उसका संस्कृतिक द्रिस्ट्री से बहुत ही बहुत पूर्ण उत्राखन है तो हमारी संस्कृति को दिखाने के लिए यहां का खान-पान, हमारे शेफ आएवे हैं आहना रिजॉट से आज और उत्राखन के गड़वाल मंडल, कुमाई मंडल, नवदानिया इन्होंने फूट स्टॉल लगाया हुआ है, तो अभी लाइव फूट रिमोस्टेशन है, अभी 10 मिनिट के बाद, 4.30 से, दो तारिक से हजारों लोग यहा को दिखाया गया है, हर स्टेट, आपको महात्मा गानी के अलग अलग चीज़े दर्शारा है कि किस तरीके से महात्मा गानी प्रोदेशों में गए और जाकर जो है, किस तरीके से आश्रम का निर्मान किया है, लोगों को लगूर, कुटी, रुद्योगों से जोड़ा, जब कि हमें परजान अमित के साथ, मैं भावना, A9 TV, दिल्ली